नमस्कार दोस्तों, study with Pawan Pradeep में आप सब लोगों का स्वागत है। दोस्तों, चर्चा की जा रही थी कक्षा नौ का जो पाठ नंबर तीन है, समकालीन भारत भूगोल विषय का पाठ नंबर तीन, अफवाह या नहीं, भारत में नदी तंत्र के विषय में हम यहाँ पर चर्चा कर रहे थे। इसके पहले भाग में हमने हिमालयी नदियों के विषय में पढ़ा, जिसमें गंगा और सिंधु नदी तंत्र के साथ साथ ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के विषय में भी हमने यहाँ पर जाना किस प्रकार से सिंधु जल समझौते के अनुसार भारत को उसका 20 प्रतिशत पानी और पाकिस्तान को 80 प्रतिशत पानी मिला था। 1960 में यह समझौता हुआ था। उसी के साथ साथ रावी ब्यास सतलज समझौता भी हुआ है दोस्तों, जिसके अनुसार भारत को 80 प्रतिशत पानी उसको प्रयोग में करने की अनुमति है और पाकिस्तान को 20 प्रतिशत पानी इसका प्रयोग के लिए दिया जाता है। रावी ब्यास सतलज जो नदियाँ हैं और सिंधु के अनुसार पाकिस्तान को सिंधु झेलम चिनाब का जो पानी है, अस्सी प्रतिशत पानी पाकिस्तान को और बीस परसेंट पानी भारत को दिया जाता है। इसके साथ साथ हमने देखा था कि किस प्रकार से ब्रह्मपुत्र नदी असम में आकर सबसे बड़ा नदी द्वीप का निर्माण करती है, माजुली द्वीप का निर्माण करती है। माजुली द्वीप जो है असम में स्थित है और यह संसार का सबसे बड़ा द्वीप है। इससे आगे हम चर्चा करेंगे कि आज प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ हैं उसके विषय में। हाँ, इससे पहले मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बताना चाहता हूँ कि जो हमने यह चर्चा भाग एक में की, उसमें हिमालयी अपवाह तंत्र के विषय में हमने जाना, जिसमें सिंधु नदी तंत्र, गंगा नदी तंत्र, ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र के विषय में हमने समझने का कोशिश समझने की कोशिश की। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अगर जो इस चर्चा के बाद आप लोगों की समझ में वैसे तो काफ़ी कुछ आ चुका होगा, अगर वह शेष अगर कुछ रह भी जाएगा तो हम इसे एक भाग में और मानचित्र के माध्यम से बड़ी आसानी से समझेंगे। चर्चा शुरू करने से पहले मैं आप लोगों की जानकारी के लिए बताना चाहूँगा कि हमारे इस YouTube channel के माध्यम से कक्षा छः से बारह तक NCERT की किताबों के आधार पर प्रतिदिन चर्चा की जाती है। यह चर्चा कक्षा छः से बारह तक के छात्रों के लिए तो काफ़ी उपयोगी है ही है, साथ में प्रतियोगी परीक्षाओं में भी यहाँ से अनेक प्रश्न लगातार पूछे जा रहे हैं और पूछे जाते रहे हैं और भविष्य में भी निश्चित तौर पर यहाँ से पूछे जाएंगे। आइए चर्चा शुरू करते हैं कि प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ कौन-कौन सी मुख्य नदियाँ हैं। प्रायद्वीपीय भारत में मुख्य जल विभाजक का निर्माण पश्चिमी घाट द्वारा होता है। प्रश्न यहीं से भी पूछा जा सकता है कि प्रायद्वीपीय भारत में मुख्य जल विभाजक का निर्माण किससे होता है या जो जल विभाजक का कार्य है कौन करता है? तो पश्चिमी घाट के द्वारा जल विभाजक का काम किया जाता है। पश्चिमी, जो पश्चिमी तट के निकट उत्तर में दक, उत्तर से दक्षिण की ओर स्थित है। प्रायद्वीपीय भाग की अधिकतर मुख्य नदियाँ महानदी, गोदावरी, कृष्णा तथा कावेरी पूर्व की ओर बहती हैं तथा बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ये नदियाँ अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करते हैं। जैसे कि हमने पिछले भाग में आप लोगों को बताया था कि डेल्टा क्या होता है, जहाँ महासागर में नदियाँ मिलती हैं उस जगह पर नदी द्वारा जो भी सिल्ट है, बालू है या मिट्टी के कण बहकर लाए जाते हैं वह वहाँ पर छोड़ देती है समुद्र के किनारे या नहीं नदी जहाँ पर समुद्र में मिलती है तो उसे डेल्टा कहते हैं। पश्चिमी घाट के पश्चिम में बहने वाली अनेक छोटी धाराएँ हैं। नर्मदा एवं ताप्ती दो ही बड़ी नदियाँ हैं जो पश्चिम की तरफ बहती हैं और ज्वारनद मुख का निर्माण करती हैं। ज्वारनद मुख कहने का मतलब है कि सागर तट पर स्थित जो खारे पानी का वह क्षेत्र जहाँ नदियों का ताज़ा पानी उनके साथ मिलता है। नर्मदा है, ताप्ती है, मांडवी है, ये नदियाँ क्या बनाती हैं, नदी ज्वारमुख का निर्माण करती हैं। प्रायद्वीपीय नदियों का अपवाह द्रोणियाँ आकार में भी अपेक्षाकृत क्या है, छोटी है। नर्मदा द्रोणी, नर्मदा का उद्गम मध्य प्रदेश के अमरकंटक की पहाड़ी के निकट से होता है। यह पश्चिम की ओर एक भ्रंश घाटी में बहती है। अगर इसकी बात करें तो इसके उत्तर में विंध्याचल पर्वत है, जबकि इसके दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत है। इन दो पर्वतों के बीच से यह नदी बहती है। जब दो पर्वतों के बीच से कोई नदी बहती है तो उसे भ्रंश घाटी कहा जाता है, या नहीं दो पर्वतों के बीच के क्षेत्र को भ्रंश घाटी कहा जाता है। कभी कभी प्रश्न पूछा जाता है कि निम्न में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी या रिफ्ट घाटी से बहती है। नर्मदा नदी इसका एक उदाहरण है जो भ्रंश घाटी या रिफ्ट घाटी से बहती है। समुद्र तक पहुँचने के क्रम में यह नदी बहुत से दर्शनीय स्थलों का निर्माण करती है। जबलपुर के निकट संगमरमर के शैलों में यह नदी गहरे गार्ज से बहती है तथा यह नदी तीव्र ढाल से गिरती है। वहाँ धुआंधार प्रपात का निर्माण करती है। यह प्रश्न पूछा गया था जो बी बीडीओ बीपीडीओ परीक्षा दो हज़ार इक्कीस बाईस इक्कीस में परीक्षा हुई थी, उसके प्रथम शिफ्ट में जो चार दिसंबर को पेपर हुआ था कि धुआंधार जलप्रपात किस नदी पर है। धुआंधार जलप्रपात आप देख रहे हैं कि नर्मदा नदी पर है, जो मध्य प्रदेश में है। यहाँ पर दिखाया गया है कि यह संगमरमर के शैलों से यहाँ से गुजरती है या बहती है। आप लोगों से इसी तरीके के प्रश्न आपके प्रतियोगी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। नर्मदा की सभी सहायक नदियाँ बहुत छोटी हैं, इसमें से अधिकतर समकोण पर मुख्य धारा से मिलती हैं। नर्मदा द्रोणी मध्य प्रदेश तथा गुजरात के कुछ भागों में विस्तृत है। अगर हम नर्मदा नदी की बात करें तो नर्मदा नदी मध्य प्रदेश के अमरकंटक से निकलती है, तेरह सौ बारह किलोमीटर की दूरी तय करती है। नर्मदा नदी के उत्तर में जैसे हमने पढ़ा विंध्याचल पर्वत है और दक्षिण में सतपुड़ा पर्वत है जो इसके भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है। अमरकंटक से दो नदियां और निकलती हैं जो नर्मदा और सोन नदी, दोनों ही नदियां क्या करती हैं, भ्रंश घाटों से होकर गुजरती है। इसके बाद हम देखें नर्मदा के संरक्षण के लिए मध्य प्रदेश सरकार द्वारा नमामि देवी नर्मदे नाम की एक योजना प्रारंभ की गई। आप इस बारे में इस वेबसाइट में और अधिक जान सकते हैं। इसी तरीके से नमामि गंगे परियोजना चलाई गई है, उसके लिए भी आपके पाठ्य पुस्तक में उस, उसके लिए साइट दी गई है कि आप किस तरीके से उसके विषय में और अधिक जान सकते हैं। उसके बाद हम चर्चा करेंगे ताप्ती नदी। ताप्ती का उद्गम भी मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के सतपुड़ा की श्रृंखलाओं में है। यह नर्मदा के समानांतर एक भ्रंश घाटी में बहती है, लेकिन इसकी लंबाई बहुत कम है। इसकी द्रोणी मध्य प्रदेश, गुजरात और महाराष्ट्र में है। जो ताप्ती नदी है यह इसके उत्तर में सतपुड़ा पर्वत है, जबकि इसके दक्षिण में देखें हम तो अजंता की पहाड़ियाँ हैं। ये भी भ्रंश घाटी से बहने वाली नदी है, अरब सागर में गिरती है। अरब सागर तथा पश्चिमी घाट के बीच का तटीय मैदान अधिक संकीर्ण है, इसलिए तटीय नदियों की लंबाई बहुत कम है। पश्चिम की ओर बहने वाली मुख्य नदियाँ साबरमती, माही, भारत पूजा तथा पेरियार हैं। उन राज्यों के नाम बताइए जहां ये नदियां बहती हैं। जैसे कि अभी आप लोगों ने देखा कि ये नदियां मध्य प्रदेश, मध्य प्रदेश के बाद गुजरात, महाराष्ट्र में अक्सर बहती हैं। और इसके बाद हम देखेंगे गोदावरी द्रोणी या नहीं गोदावरी नदी के विषय में। गोदावरी सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है। प्रश्न पूछा जाता है कि दक्षिण भारत की या प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी या सबसे लंबी नदी कौन सी है। अगर प्रायद्वीपीय भारत की बात करें तो सबसे बड़ी नदी गोदावरी नदी है। यह महाराष्ट्र के नासिक जिले के पश्चिमी घाट की ढालों से निकलती है। गोदावरी नदी की अगर बात करें तो यह महाराष्ट्र के जो नासिक जिले के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और दक्षिण से पूर्व की ओर बहते हुए यह बंगाल की खाड़ी में चली जाती है। इसकी लंबाई लगभग 1500 किलोमीटर है। यह बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। प्रायद्वीपीय नदियों में इसका अपवाह तंत्र सबसे बड़ा है। अगर अपवाह तंत्र पानी की बात करें तो सबसे अधिक पानी दक्षिण भारत की नदियों में या प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में सबसे अधिक पानी गोदावरी नदी में है। इसकी द्रोणी महाराष्ट्र नदी द्रोणी का 50 प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश, उड़ीसा तथा आंध्र प्रदेश में स्थित है। गोदावरी नदी में अनेक सहायक नदियाँ मिलती हैं, जैसे कि पूर्णा, वर्धा, प्राहिंता, मांजरा, बेनगंगा एवं पेनगंगा इसमें क्या है, प्रमुख सहायक नदियाँ हैं गोदावरी की। इसमें से अंतिम तीनों सहायक नदियाँ बहुत बड़ी हैं। बड़े आकार और विस्तार के कारण इसे दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है। दो महत्वपूर्ण प्रश्न यहाँ पर आप लोगों से पूछे जाते हैं कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी गोदावरी है। नंबर दो प्रश्न पूछा जाता है कि दक्षिण भारत की गंगा के नाम से किस नदी को जाना जाता है? दक्षिण भारत की गंगा के नाम से गोदावरी नदी को जाना जाता है। इसके बाद हम महानदी के विषय में चर्चा करेंगे। महानदी जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, छत्तीसगढ़ उड़ीसा की एक प्रमुख नदी है। छत्तीसगढ़ के उच्च भूमि से इसका क्या होता है, उद्गम होता है। यह छत्तीसगढ़ के रायपुर के निकट सिहावा पहाड़ी से उद्गमित होती है, वहाँ से निकलती है तथा यह उड़ीसा से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई 860 किलोमीटर है। इसका अपवाह द्रोणी महाराष्ट्र है, छत्तीसगढ़ है, झारखंड है तथा उड़ीसा में है। और इसके बाद अगर हम बात करें तो कृष्णा नदी महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट में महाबलेश्वर के निकट से एक स्रोत से निकलकर कृष्णा लगभग चौदह सौ किमी बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, मूसी तथा भीमा इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। इसकी द्रोणी महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश में फैली हुई है। कृष्णा नदी प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे बड़ी नदी है। उसके बाद हम चर्चा करेंगे कावेरी नदी के विषय में। कावेरी नदी की अगर हम बात करें तो कावेरी नदी कर्नाटक के कुर्ग के निकट ब्रह्मगिरी से यह निकलती है, ब्रह्मगिरी श्रृंखला से निकलती है तथा तमिलनाडु के कुडलूर के दक्षिण में बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इसकी लंबाई 760 किलोमीटर है। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ अमरावती है, भवानी है, हेमवती तथा काबिनी है। इसकी द्रोणी तमिलनाडु, केरल तथा कर्नाटक में विस्तृत है। यहाँ पर आप लोगों को ध्यान रखना होगा कि इन नदियों का उद्गम कहाँ से हो रहा है और ये नदियाँ किस क्षेत्र में बहती हैं। आप लोग इनकी सहायक नदियों को भी अवश्य नोट कर सकते हैं। आ, क्या आप जानते हैं कि भारत का सबसे दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात कावेरी नदी बनाती है? इसे शिव समुद्रम के नाम से जाना जाता है। प्रपात का उत्पादित विद्युत मैसूर, बेंगलोर तथा कोलार स्वर्ण क्षेत्र को प्रदान की जाती है। भारत का जो सबसे दूसरा बड़ा जलपात है वह कावेरी नदी में है। इसे शिव समुद्रम के नाम से जाना जाता है। प्रपात से जो विद्युत उत्पादित की जाती है उसका प्रयोग मैसूर, बेंगलोर तथा कोलार में स्वर्ण रेखा नदी जो है उसके स्वर्ण क्षेत्र को प्रदान किया जाता है। भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है, इसके विषय में हम चर्चा करेंगे। इन इन बड़ी नदियों के अतिरिक्त कुछ छोटी नदियाँ हैं जो पूर्व की तरफ बहती है। दामोदर, ब्राह्मणी, बैतरणी तथा स्वर्ण रेखा कुछ महत्वपूर्ण है। अपने एटलस में इसकी स्थिति आप ज्ञात कर सकते हैं। जब मानचित्र के आधार पर हम इन नदियों की चर्चा करेंगे तो निश्चित तौर पर वहाँ पर आप लोग इसे देख पाएंगे। पृथ्वी के धरातल का लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से ढका हुआ है, लेकिन इसका सत्तानवे प्रतिशत जल क्या है, लवणीय है। केवल तीन प्रतिशत जल ही स्वच्छ जल के रूप में उपलब्ध है, जिसका तीन चौथाई भाग हिमानी के रूप में है। देखें आगे चर्चा करते हैं कि झीलों के विषय में कश्मीर घाटी तथा कश्मीर घाटी तथा प्रसिद्ध डल झील, नाव वालों घरों तथा शिकारा से तो आप परिचित ही होंगे, जो प्रत्येक वर्ष हजारों पर्यटकों को क्या करते हैं, आकर्षित करते हैं। इसी प्रकार आप अन्य झीलों वाले स्थानों पर भी गए होंगे, वहाँ नौकायन, तैराकी एवं अन्य जलीय खेलों का आनंद आप लोगों ने लिया होगा। कल्पना कीजिए कि अगर कश्मीर, नैनीताल एवं दूसरे पर्यटन स्थलों पर झीलें नहीं होती तब क्या वे इतना आकर्षित करते जितना कि आज करते हैं। क्या आपने कभी यह जानने की कोशिश की कि इन पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए किसी स्थान पर झीलें, झीलों का क्या महत्व है? पर्यटकों के आकर्षण के अतिरिक्त मानव के लिए अन्य कारणों से भी झीलों का महत्व है। पृथ्वी की स्तर के गर्त वाले भाग में जहाँ जल जमा हो जाता है उसे झील कहते हैं। बड़े आकार वाली झीलों को समुद्र कहा जाता है। कैस्पियन, मृत एवं अरल सागर क्या हैं? बड़े आकार वाले झील हैं जिन्हें सागर कहा जाता है। भारत में भी बहुत सी झीलें हैं, एक दूसरे से आकार तथा अन्य लक्षणों में भिन्न है। अधिकतर झीलें स्थायी होती हैं तथा कुछ केवल वर्षा ऋतु में ही पानी होता है, कुछ में वर्षा ऋतु में ही पानी होता है। अंतर्देशीय अपवाह वाले अर्धशुष्क क्षेत्रों में द्रोणी वाली झीलें होती हैं। यहाँ कुछ ऐसी झीलें हैं जिनका निर्माण हिमानियों एवं बर्फ चादरों की क्रिया के फलस्वरूप हुआ है, जबकि कुछ अन्य झीलों का निर्माण वायु, नदियों एवं मानवीय क्रियाओं के कारण हुआ है। एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर गौखुर झील का निर्माण करती है। शिफ्ट तथा बार रोधिका तटीय क्षेत्रों में लैगून का निर्माण करते हैं, जैसे चिल्का झील, पुलिकट झील तथा कोलोरो झील। अंतर्देशीय भागों आप देख सकते हैं लोकतक झील का यहाँ पर चित्र दिया गया है। वाली झीलें कभी-कभी क्या होती हैं, मौसमी होती हैं। उदाहरण के लिए राजस्थान की सांभर झील जो एक लवण जल वाली झील है, इसमें जल का उपयोग नमक के निर्माण के लिए किया जाता है। मीठे पानी की अधिकांश झीलें हिमालय क्षेत्र में हैं, वे मुख्यतः हिमानी द्वारा बनती है। दूसरे शब्दों में ये तब बनी जब हिमालयों ने या तो द्रोणी गहरी बनाई या जो बाद में हिम पिघलने से भर गई, या किसी क्षेत्र में शिलाओं अथवा मिट्टी से हिमानियों मार्ग में बद गए। इसके विपरीत जम्मू कश्मीर तथा जम्मू तथा कश्मीर में बुलर झील भूगर्भीय क्रियाओं से बनी है। यह भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी वाली प्राकृतिक झील है। प्रश्न पूछा जा सकता है कि भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी वाली झील कौन सी है, तो कश्मीर की बुलर झील मीठे पानी की सबसे बड़ी झील है। डल झील, भीमताल, नैनीताल, लोकताल तथा बाड़ा पानी कुछ अन्य महत्वपूर्ण मीठे पानी की झीलें हैं। इसके अतिरिक्त जल विद्युत उत्पादन के लिए नदियों पर बांध बनाने से भी झील का निर्माण हो जाता है। गुरु गोविंद सागर भांगड़ा नागल परियोजना झीलें मानव के लिए अत्यधिक लाभदायक होती हैं। एक झील नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती है। अत्यधिक वर्षों, अत्यधिक वर्षा के समय यह बाढ़ को रोकती है तथा सूखे के समय, सूखे के मौसम में क्या करती है, यह पानी के बहाव को संतुलित करने में सहायता करती है। झीलों का प्रयोग जल विद्युत उत्पन्न करने के में भी किया जा सकता है। ये आसपास के क्षेत्रों की जलवायु को सामान्य बनाती हैं, जलीय परितंत्र को संतुलित रखती हैं, झीलों की प्राकृतिक सुंदरता व पर्यटन को बढ़ाती है तथा हमें मनोरंजन करती है। नदियों का अर्थव्यवस्था पर क्या महत्व है? संपूर्ण मानव इतिहास में नदियों का अत्यधिक महत्वपूर्ण स्थान रहा है। नदियों का जल मूल प्राकृतिक संसाधन है तथा अनेक मानवीय क्रियाकलापों के लिए अनिवार्य है। जो विश्व की पुरानी सभ्यताएँ हैं वो भी नदियों के तट पर ही विकसित हुई। जैसे आप देख सकते हैं सिंधु घाटी की सभ्यता, मेसोपोटामिया की सभ्यता या दाजला फरात की सभ्यता, ये सब पुरानी सभ्यता भी मानवीय क्रियाकलापों के लिए क्या थी, एक महत्वपूर्ण उदाहरण है। यही कारण है कि नदियों के तट पर प्राचीन काल से ही अधिवासियों को अपनी ओर आकर्षित किया है। ये गांव अब बड़े शहरों में परिवर्तित हो चुके हैं। अपने राज्य के उन शहरों की एक सूची तैयार कीजिए जो नदी के किनारे स्थित हैं। हमारे राज्य उत्तराखंड में अनेक ऐसे शहर हैं जो नदियों के किनारे बसे हुए हैं, किंतु भारत जैसे देश के लिए जहाँ की अधिकांश जनसंख्या जीविका के लिए कृषि पर निर्भर है, वहाँ सिंचाई, नौ संचालन, जल विद्युत निर्माण में नदियों का महत्व बहुत अधिक है। इसके बाद राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एन आर सी पी देखें, देश में नदी सफाई कार्यक्रम का शुभारंभ उन्नीस सौ पिचासी Ganga action plan G A P के साथ आरंभ हुआ। वर्ष उन्नीस सौ पचानवे में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एन आर सी पी के तहत अन्य नदियों को जोड़ने के लिए गंगा कार्य योजना का विस्तार किया गया। नदियाँ देश में जल का प्रमुख स्रोत हैं। एन आर सी पी का उद्देश्य नदियों के जल में प्रदूषण को कम करने, कम करके जल की गुणवत्ता में सुधार करना है। नदी प्रदूषण, नदी जल की घरेलू, औद्योगिक तथा कृषि में बढ़ती मांग के कारण इसकी गुणवत्ता प्रभावित हुई है। इसके परिणाम स्वरूप नदियों से अधिक जल की निकासी होती है तथा इसका आयतन घटता है। दूसरी ओर उद्योगों का प्रदूषण और अपर अपरिष्कृत कचरे नदी में मिलते रहते हैं। यह केवल जल की गुणवत्ता को ही नहीं बल्कि नदी के स्वतः स्वच्छ स्वच्छीकरण की क्षमता को भी प्रभावित करता है। उदाहरण के दिए उदाहरण के लिए दिए गए समुचित जल प्रवाह में गंगा का जल 20 किलोमीटर क्षेत्र में फैले बड़े शहरों की गंदगी को तनु करके समाहित कर सकता है, लेकिन लगातार बढ़ते हुए औद्योगिकरण एवं शहरीकरण के कारण ऐसा संभव नहीं हो पाता है। अनेक नदियों में प्रदूषण का स्तर बढ़ता जा रहा है। नदियों में बढ़ते प्रदूषण के कारण इसको स्वच्छ बनाने के लिए अनेक कार्य किए जा रहे हैं। ये थी चर्चा दोस्तों आज कक्षा नौ का जो भूगोल का पाठ नंबर तीन है अपवाह, इसके विषय में हमने चर्चा की। आशा करता हूँ कि आप लोग जो भी ये चर्चा थी आप लोगों की समझ में ये चर्चा आई होगी। इसको हम और अच्छे से मानचित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करेंगे। जल्द ही इसके अगले भाग में हम इसमें जो मानचित्र दिया गया है, इसमें जो नदियों को समझाने का प्रयास किया गया है, इस पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए आप हमारे साथ यूं ही बने रहें। मिलते हैं जल्द ही। जय हिंद, जय भारत।